नमस्कार, मैं manish kumar आप सभी लोगों का हमारे YouTube channel पे स्वागत करता हूं। अभी तक हम पढ़ रहे थे आर्किटेक्चरल ओवरव्यू। अब हम क्या करने वाले हैं, हैंड्स ऑन करने वाले हैं। और पिछले क्लास में ही हमने सीख लिया है कि कैसे डेटा फ्रेम को क्रिएट करते हैं, और उससे पहले भी हम लोगों ने रीड एंड राइट में डेटा फ्रेम क्रिएट करना और डेटा फ्रेम को राइट करना सीख लिया था। तो चलिए अब हम सीखेंगे डेटा फ्रेम के ऑपरेशंस के बारे में। तो लेट ना करते हुए हम सीधा चलते हैं Laptop के स्क्रीन पे। ऑल राइट, तो हम आ गए हैं Laptop के स्क्रीन पे और आज का हमारा टॉपिक है, ज़्यादा थ्योरी नहीं होगा, आप टेंशन मत लो। आज का हमारा टॉपिक है कि स्कीमा क्या है, डेटा फ्रेम क्या है, डिटेल में सीखेंगे। उसके बाद कॉलम को अगर हमें डेटा फ्रेम में अब क्या है, कॉलम को सेलेक्ट करना है, रो को सेलेक्ट करना है, उसको मैनिपुलेट करना है, तो वो कैसे करते हैं। उसके बाद कितने वे से हम कॉलम को क्रिएट कर सकते हैं, मल्टीपल वेज होते हैं तो उसको कैसे करना है, और एक्सप्रेशन क्या होता है, और एक्सप्रेशन ट्रस्ट मी आपका फेवरेट चीज़ होने वाला है, तो एक्सप्रेशन भी आपको सीखना चाहिए, ठीक है। अब हम इस कोर्स को, जो हमारा हैंड्स ऑन के कोर्स अभी हम चल रहे हैं, प्रैक्टिकल में ऑलरेडी हम प्रैक्टिकल कर रहे थे, लेकिन अब क्या है कि एक्चुअल इंटरव्यू के क्वेश्चन इधर से आएंगे। कम से कम चार से पाँच लेक्चर और वेट कर लो, उसके बाद हम धीरे धीरे और ज़्यादा डेप्थ में जाएंगे। तो हमारा अभी आ, क्या है कि हम पहले डेटा फ्रेम बेसिक ऑपरेशन देख लेंगे, उसके बाद फिर हम देखेंगे कि एग्रीगेशन कैसे करते हैं, फिर हम ज्वाइन सीखेंगे और लास्ट में हम विंडो फंक्शन सीखेंगे। इस कोर्स में हमने एक चीज़ आप लोगों के लिए आसान कर दिया है कि यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ हम डेटा फ्रेम एपीआई ना सीख के हम Spark एसक्यूएल भी सीख लेंगे। साथ में हम क्या करेंगे, Spark एसक्यूएल, ठीक है, हम Spark एसक्यूएल को भी सीखने वाले हैं। तो जहाँ जहाँ आपको कोड मिलेगा उसका हम Spark सीक्वल वर्जन भी सिखा देंगे, तो यहीं से आपका दोनों काम हो जाएगा, ठीक है। अब हम क्या करते हैं कि हमें करना है स्कीमा, राइट। हमें जानना है कि स्कीमा क्या होता है। स्कीमा वैसे हम पढ़ लिए, लेकिन एक बार देख लेते हैं क्योंकि अब हमें बहुत ज़्यादा काम आने वाला है। तो स्कीमा में दो चीज़ होते हैं, ठीक है। एक तो होता है कॉलम का नेम, ठीक है, और एक होता है कॉलम का डेटा टाइप, ठीक है। ये दोनों चीज़ मिलके बनते हैं स्कीमा। जैसे अगर मान लो कि मेरा कॉलम है आईडी, उसका अगर कॉलम का डेटा टाइप है इंटीजर तो इंट, तो ये दोनों मिला के हमारा बनता है स्कीमा। जैसे मान लो कि उसके बाद मेरा है नेम, तो नेम हो गया और यहाँ पे स्ट्रिंग हो गया, ठीक है। तो ये दोनों मिला के क्या बन गया, हमारा स्कीमा बन गया, ठीक है। तो पहला चीज़ हम एड्रेस कर लिए, डेटा स्कीमा क्या होता है। अब ये सिर्फ बोलने से तो होगा नहीं, तो चलो अब हम पहले इसका प्रैक्टिकल कर लेते हैं। तो हम चलेंगे अपने इसमें, आ, देखो ये डेटा रीड करने का तरीका है जो कि हमने ऑलरेडी बात कर लिया है। और यहाँ पे एम्प्लॉय डेटा फ्रेम, ये एक डेटा फ्रेम बनेगा। अभी आते हैं डेटा फ्रेम पे भी, इसको हम रन कर देते हैं। ये ऑलरेडी हम लोग सीख चुके हैं, इसलिए यहाँ पे हम एक्सप्लेन नहीं करेंगे, आप रीड वाले में पढ़ लेना।
ठीक है, तो यहाँ पे हमने इसको रन कर दिया, ये हमारा डेटा है, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। इसी को एम्प्लॉय डी एफ यही हो गया हमारा डेटा फ्रेम। अब इसको अगर इसके अंदर हमको देखना है कि हमारा स्कीमा कैसे दिखता है तो उसको कैसे देखना है, यहाँ पे देखो ये जि, जिसमें भी आपको बीच में अगर ऐड करना है तो ये भी बता देते हैं। अगर मान लो इस सेल के बाद आपको कुछ ऐड करना है तो इस सेल पे क्लिक कर दो और यहाँ पे नीचे आओगे ना उस सेल के लास्ट में तो एक प्लस का बटन दिखेगा, यहाँ से आप एक्स्ट्रा सेल ऐड कर सकते हो। तो मेरा जो डीएफ का नाम है एम्प्लॉय डीएफ है, तो एम्प्लॉय क्लिक करके और टैब प्रेस करेंगे तो ऑटो फिल हो जाएगा एम्प्लॉय डीएफ डॉट प्रिंट, ठीक है, प्रिंट, और उसके बाद हम कैपिटल एस लिखेंगे और टैब प्रेस करेंगे प्रिंट स्कीमा आ जाएगा, ठीक है। ये देखो जब हम प्रिंट स्कीमा करेंगे मतलब जो हमारा स्कीमा है उसको प्रिंट करवा रहा है तो उसमें क्या दे रहा है, देखो हम जो अभी बता रहे थे कि आपको आ, ये देगा, कॉलम का नेम देगा और कॉलम का डेटा टाइप देगा। और ये जो nullable equal to true है इसका मतलब होता है कि आपके जो रिकॉर्ड है उसमें नल वैल्यू हो सकते हैं या नहीं हो सकते हैं। तो हमारे में देखो नल वैल्यू है, है ना, ये रहा, ये है। तो अगर हम नहीं कर देंगे, null value equal to false कर देंगे तो ये डेटा नहीं आएगा, ठीक है। ये तो हो गया एक चीज़। अब हमें मान लो कि हमें सिर्फ स्कीमा ना चाह के हमें सिर्फ columns चाहिए थे, राइट। ऐसा भी हो सकता है कि हमें सिर्फ columns देखना है, हमें स्कीमा नहीं देखना है। तो हम फिर से क्या करेंगे, एम्प्लॉय डी एफ डॉट हम यहाँ पे कर देंगे, इस बार columns करेंगे, ठीक है। और ये columns जैसे ही रन करेंगे ये एक हमें लिस्ट दे देगा पूरे हमारे कॉलम का। तो अगर आपको सिर्फ कॉलम का लिस्ट चाहिए तो ये मिल जाएगा, और अगर आपको कॉलम का लिस्ट स्कीमा के साथ, अब स्कीमा समझ गए अच्छे से, ठीक है। और स्कीमा कैसे, अगर आपको मैनुअल स्कीमा बनाना है, यहाँ पे देखो इन्फर स्कीमा लिखा हुआ था, खुद से स्कीमा इन्फर किया इसने डेटा को रीड करते वक्त। अगर आपको मैनुअल स्कीमा रीड करना है तो वो कुछ इस तरह से हम बनाते हैं, जो कि हम पीछे के लेक्चर में पढ़ चुके हैं। तो अब आपको सारे लेक्चर देखे हुए होने चाहिए, वरना आगे की चीज़ें समझ में आनी मुश्किल होगी और आप डॉट को कनेक्ट नहीं कर पाओगे, ठीक है। ठीक है, तो हमारा हो गया स्कीमा कंप्लीट, ठीक है, इसको हमने कर लिया डन। अब है दूसरा डेटा फ्रेम, ठीक है। तो डेटा फ्रेम क्या है, यहाँ पे हम लिख देते हैं डेटा फ्रेम। अब डेटा फ्रेम क्या है, वो दो चीज़ से मिलके बना है, कॉलम एंड रोज, ठीक है। कॉलम से बना है, columns एंड रोज, ठीक है, इससे बना हुआ है। डेटा फ्रेम तो आपको पता ही है कि कैसा दिखता है, अभी हमने देखा भी है, ठीक है। तो अब हम इसको थोड़ा और डिटेल में बात करना है, इसलिए हम ये बना ले रहे हैं, ठीक है। तो ये हमारा डेटा फ्रेम, डेटा फ्रेम जो है वो इस, जो ये वाला हमारा है, ये वाला इसको बोलते हैं columns, ठीक है। ये सब तो आपको अभी तक समझ में आ गया होगा। और ये वाले जो हो गए वो हमारे हो गए रोज, ठीक है। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। columns और रोज से मिलकर हमारा डेटा फ्रेम बना है। अब डेटा फ्रेम जो मेमोरी में स्टोर हो रहा है वो रो टाइप के ऑब्जेक्ट में स्टोर हो रहा है। वो क्या हो रहा है, रो टाइप का ऑब्जेक्ट, जहाँ पे कैपिटल आर लिखा हुआ है, रो टाइप के ऑब्जेक्ट में स्टोर हो रहा है। रो टाइप के ऑब्जेक्ट का मतलब कि ये जो पूरा है ना, ये पूरा जो डेटा है इसको बाइट में कन्वर्ट होगा, ठीक है। ये बाइट में कन्वर्ट होके और स्टोरेज लेवल पे सेव होगा। तो यही होता है कि हमारा जो डेटा फ्रेम है वो रो टाइप का ऑब्जेक्ट है। इस तरह से एक रो का पूरा एक ऑब्जेक्ट है और ये बाइट फॉर्म में स्टोर है हमारे मेमोरी में, ठीक है। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं आना चाहिए। अब देखो हमने यहाँ पे बात की columns एंड रो की, तो पहले हम रो की बात कर लेते हैं। रो जो है उसको भी हम क्रिएट कर सकते हैं और columns जो है उसको भी क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। तो हम पहले करेंगे रो को क्रिएट। अगर रो को आपको क्रिएट करना है तो उसके लिए आपको जनरली हम रो को क्रिएट नहीं करते हैं, इसलिए थोड़ा सा ही एक छोटा सा पार्ट है इसलिए बता दे रहे हैं बस, और बाकी हम कुछ इसमें आगे नहीं सीखेंगे, ठीक है। तो अगर हमें रो क्रिएट करने हैं तो हम इसको रो इक्वल टू, हमने क्या बोला था, रो टाइप का ऑब्जेक्ट है, ठीक है। तो यहाँ पे और ऐसे जो भी आपको डेटा देना है, जैसे हमारे पास क्या था, ID, name, age and salary. ID मान लो कि वन हो गया, नेम मनीष हो गया, ठीक है, एज ट्वेंटी सिक्स, सैलरी, अच्छा मैंने स्ट्रिंग दे दिया सारा, चलो मान के चलो अभी, ठीक है, फिफ्टी थाउजेंड, इस तरह से। तो ये एक हमारा रो बन गया। अब ये रो को भी इंपोर्ट भी करना पड़ेगा, तो फ्रॉम pyspark dot SQL, तो यहाँ पे हम कर देंगे from pyspark dot SQL dot import row. लेकिन ये ज़्यादा हमारा सीखने का इंटरेस्ट नहीं है, इसलिए हम इसका ज़्यादा कुछ नहीं करने वाले हैं। रो को इतना ही समझना है, हो गया, ठीक है। अब हम आते हैं मेन अपना टॉपिक जो है वो columns पे, ठीक है। तो अब columns क्या है, columns एक एक्सप्रेशन है, ठीक है। अब ये एक टर्म मैंने बोल दिया expression, right, columns are expressions. अब इसका क्या मतलब है ये समझ जाओगे तो आपका जर्नी आसान हो जाएगा। एक्सप्रेशन मतलब सेट ऑफ ट्रांसफॉर्मेशंस, ठीक है, क्या है ये, set of transformations on one और more than one values, values in a record, ठीक है। किसी रिकॉर्ड में एक या एक से ज़्यादा रिकॉर्ड में जो हमारे चेंजेज हो रहे हैं उसी को हम बोलते हैं columns, एंड columns हमारा जो है एक्सप्रेशन। अब इसका क्या मतलब हुआ, जैसे अगर अभी हमारा डेटा है यहाँ पे, राइट, तो अगर हमें कुछ करना है कि यहाँ पे अभी मैं ये वाला चीज़ नहीं बताया हूँ, लेकिन चलो ठीक है, D F dot select column और हमें करना है एज, ठीक है, एज है मेरा, हम किस किसी रीज़न से हम चाहते हैं कि हमारा जो एज है, एज का जो वैल्यू है वो पाँच से बढ़ के एक कॉलम बने, ठीक है। तो मतलब अगर मान लो कि अभी एज मैंने ट्वेंटी सिक्स डाला है तो वो थर्टी वन हमें आउटपुट में मिले। अब अगर मान लो मल्टीपल रिकॉर्ड्स है तो सारे रिकॉर्ड्स पे वो पाँच सब में ऐड कर देगा। तो यही हम बोल रहे थे कि सेट ऑफ ट्रांसफॉर्मेशंस है ऑन वन और more than one value in a record. अब रिकॉर्ड जितने ज़्यादा होंगे, जैसे हम अगर जिस लेवल पे उसको ट्रांसफॉर्म करने बोल रहे हैं उस लेवल पे ये करके दे देगा, ठीक है।
अब एक्सप्रेशन बहुत काम की चीज़ है तो इसलिए इसको ध्यान से समझ लेना। अब क्या है कि अब हम चलेंगे एक्चुअल प्रैक्टिकल करने, बहुत ज़्यादा हम सीख गए हैं चीज़ों को कि हम क्या करने वाले हैं, क्या होता है डेटा फ्रेम, क्या होता है स्कीमा, ठीक है। अब हम सीधा प्रैक्टिकल पे चलते हैं और वहाँ पे देखते हैं कि हमारे पास ना मल्टीपल वेज हैं कॉलम को सेलेक्ट करने के, और ये सारे वेज आपको नहीं पता होने चाहिए, लेकिन कुछ कुछ पता होने चाहिए। तो multiple ways of selecting columns, आज हम क्या कर रहे हैं, columns को सेलेक्ट करना सीख रहे हैं, सेलेक्टिंग columns, कॉलम को रीनेम करना भी सीखेंगे, ठीक है। तो चलो अब हम चलते हैं अपने प्रैक्टिकल वाले सेशन पे, यहाँ पे डेटाब्रिक्स नोटबुक पे, एंड हमारे पास ये एम्प्लॉय डीएफ है, ठीक है। अब हमारे पास यहाँ पे हम एक बार और employee DF dot print schema आपको चला देते हैं, ठीक है। हमारे पास इतने सारे कॉलम है, लेकिन किसी कारण से हमें बोला गया है कि सिर्फ और सिर्फ हमें नेम चाहिए और उसका सैलरी चाहिए और कुछ नहीं चाहिए। अगर सिर्फ नेम चाहिए तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमारे पास अलग-अलग मेथड है। जैसे हम क्या करेंगे, हम लिखेंगे एम्प्लॉय डीएफ डॉट सेलेक्ट, ठीक है, यहाँ पे देखो सेलेक्ट आ गया। अब इसके अंदर हम दे देंगे दो, दो तरीके से दे सकते, एक तो स्ट्रिंग हो गया कि स्ट्रिंग फॉर्म में दे देंगे तो यहाँ से ये हमारा नेम उठा के दे देगा। जैसे कि अगर हम यहाँ पे आपको दिखाते हैं नेम डॉट सो, ठीक है, ये हमारा हो गया स्ट्रिंग मेथड, ठीक है, ये स्ट्रिंग मेथड से करते हैं। अब एक होता है हमारा कॉलम मेथड से करना, ठीक है, तो इसी को कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पे पेस्ट कर लेते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, ये ध्यान से सुनना, यहाँ पे हमें कॉल लगाना पड़ेगा, एक कॉल फंक्शन होता है जो कि लगाना पड़ेगा। तो ये हमारा क्या है, ये जो स्ट्रिंग है नेम, उसको एक कॉलम में कन्वर्ट कर देगा। ऑल्दो वो अभी सेलेक्ट मेथड उसको कॉलम में स्ट्रिंग से उसको कॉलम में कन्वर्ट कर रहा था इंटरनली, लेकिन अब हम बोल रहे हैं एक्सप्लिसिटली कि हमारा ये जो नेम है वो एक कॉलम है, इसको हमें सेलेक्ट करके दे दो, ठीक है। यहाँ पे बोल रहा है name column is not defined, मतलब कि ये कॉलम को हमको इंपोर्ट करना पड़ेगा, ठीक है। तो हम इंपोर्ट कर लेते हैं, ऊपर में कहाँ पे कर लें, यहाँ पे कर लेते हैं। तो देखो दो चीज़ मेरे को भी आज तक नहीं याद आता, from PySpark dot SQL dot functions, ठीक है, फंक्शंस से इंपोर्ट स्टार कर लेना, ठीक है, इंपोर्ट स्टार, मुझे भी याद नहीं रहता कि किसके अंदर ये पड़ा हुआ है। From PySpark dot SQL dot types, ठीक है, टाइप्स इंपोर्ट स्टार, ये दोनों इंपोर्ट कर लेना, आपके मैक्सिमम एरर नहीं आएंगे इन दोनों की वजह से। बाकी हम यहाँ पे जाते हैं और अब इसको रन करते हैं तो ये देखो वो सेम कॉलम सेलेक्ट करके देगा, लेकिन इस बार हमने एक्सप्लिसिटली इसको बोला है कॉलम सेलेक्ट करने को।
अब आप सोच रहे होगे कि ऐसा हम कर ही क्यों रहे हैं, राइट। आपके दिमाग में यही आ रहा होगा कि ऐसा कर क्यों रहे, ये नेम वाला अच्छा तो था, ठीक है। अब मान लो कि इसी को हमको मैनिपुलेट करना है नेम के आगे सब में, आ, नेम में। अब अगर हमें मान लो कि इसको मैनिपुलेट करना है और यहाँ पे नेम ना होके मान लो कि आईडी है, आईडी में सम करना आसान रहेगा, राइट। हमारे पास आईडी है, ठीक है, कॉलम आईडी है। अब इसमें हम चाहते हैं प्लस फाइव करना, तो हम कैसे करेंगे, राइट। तो अगर मान लो इसमें हम प्लस फाइव ऐसे लिखते हैं और इसको रन करते हैं तो ये देखो क्या देगा, ये दे रहा है अनरिजॉल्व्ड कॉलम विथ विथ सजेशन, बोल रहा है कि ये आपके पास कॉलम्स है, इसमें से आप कुछ सेलेक्ट करना चाहोगे, और ये एक एनालिसिस एक्सेप्शन है, राइट। अब यहाँ यहीं पे बात कर लेते हैं, हम जब पढ़ रहे थे कि हमारा जैसे कैसे हमारा कोड जो है वो कन्वर्ट होता है आरडीडी लेवल पे, तो वहाँ पे हमने बताया था कि एनालिसिस फेज में ये कैटलॉग के पास जाता है और देखता है कि आपके पास ये कॉलम एग्जिस्ट करता है या नहीं करता है। तो ये जो सेलेक्ट है ना, वो सिंपली देख रहा है कि आपके पास आईडी प्लस फाइव करके कोई column ID space plus five plus space, ये वाला चीज़, ये पूरा एग्जैक्ट इतना एरिया को ये जाकर सर्च मार रहा है कि ये कोई आपके कॉलम में है क्या, नहीं है, राइट। तो इसीलिए अब हमें कॉल मेथड का यूज करके इसको मैनिपुलेट करना पड़ेगा, या फिर दूसरा मेथड है वो बताते हैं, उससे पहले हम कॉल वाला देख लेते हैं। अब यही सेम चीज़ हमको कॉलम से करना होगा, तो हम क्या करेंगे, ठीक है, हम क्या करेंगे, हमको पता है कि मेरा कॉलम जो है वो आईडी है, राइट। तो हम क्या बोलेंगे कि देखो मेरे पास कॉलम एक आईडी करके है और उसमें हमको प्लस फाइव करना है। अभी यहाँ पे आपको समझ में आ रही होगी चीज़ है कि हम क्या कर रहे हैं। हमने बोला कि देखो मेरे पास एक कॉलम आईडी है, उसमें हमको पाँच ऐड करके एक जो भी कॉलम बनता है वो हमें रिटर्न कर दो, राइट। इसको हम रन करते हैं, ये देखो ये चल जाएगा, ठीक है। आईडी प्लस फाइव करके कॉलम बन गया हमारे पास, सिक्स सेवन एट वन से स्टार्ट था। यहाँ पे अगर आप डेटा देखना चाहो तो डेटा दिखा देता हूँ, one two three four five था, तो अब six seven eight nine ten बन जाएगा, ठीक है, सिंपल। यहाँ तक आपको कोई दिक्कत नहीं आ रहा, ठीक है। अब देखो हमने स्ट्रिंग मेथड भी यूज किया और हमने यहाँ पे कॉलम मेथड भी यूज किया, लेकिन देखो ये अभी और भी कोई चीज़ है जो कि आपको सीखने की ज़रूरत है कॉलम सेलेक्ट में ही। उससे पहले हम सेलेक्ट सीख लेते हैं कि multiple columns अगर सेलेक्ट करने हुए तो कैसे करेंगे, ठीक है। ठीक है, अब हमें multiple columns को सेलेक्ट करने हैं तो हम क्या करेंगे, हम अगेन एम्प्लॉय डी एफ है मेरे पास, राइट, एम्प्लॉय डी एफ डॉट हम यहाँ पे करेंगे सेलेक्ट, ठीक है। और सेलेक्ट के अंदर अगर आप स्ट्रिंग मेथड यूज कर रहे हो तो आप कॉमा सेपरेटेड वैल्यू दे सकते हो। जैसे मैं यहाँ पे दे दूंगा आईडी, फिर दे दूंगा नेम, फिर दे दूंगा एज। इस तरह से हम कितना भी कॉलम को सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है।
ये देखो हमारा ये तीन कॉलम हमको सेलेक्ट करके दे दिया, multiple columns है तो। अगर यही सॉरी यही सेम चीज़ अगर हमको कॉलम के थ्रू, कॉल मेथड के थ्रू करना होगा तो हमें बार बार कॉल लिखना पड़ेगा। तो इन दोनों का हम यूज जो है इंडस्ट्री में इंटरचेंजेबली करते हैं कि बार बार हमें कॉल ना लिखना पड़े और हम यहाँ पे ऐसे जो भी जहाँ पे जो आसान पड़ता है, क्योंकि कहीं पे कॉल कॉल के बिना काम नहीं होगा और कहीं पे होगा तो वहाँ पे हम स्ट्रिंग मेथड यूज कर लेंगे। तो ये दोनों ही मेथड यूज करना है। ये देखो हमें यहाँ पे भी तीन कॉलम मिल गए, यहाँ पे भी तीन कॉलम मिल गए। अब ये आपके प्रेफरेंस पे है और आप कैसे यूज करना चाहते हो वो कर सकते हो, लेकिन इसके अलावा भी मेथड है, ठीक है, राइट। तो इसके अलावा जो मेथड है वो हम एक ही बार में आपको सब सिखा देते हैं और आप इसको इंटरचेंजेबली भी एक ही कोड के अंदर लिख सकते हो। जैसे employee D F dot select के अंदर हम अगर लिखते हैं, ठीक है, सेलेक्ट के अंदर मान लो कि पहला मैंने आईडी ले लिया, ठीक है, जो कि स्ट्रिंग मेथड है। दूसरा मैंने कॉल मेथड ले लिया, ठीक है, स्ट्रिंग मेथड हो गया, कॉल मेथड हो गया। अब हमें एक और मेथड है जिसमें हम लिख सकते हैं employee D F square bracket, जो कि पांडाज वाले लोग यूज करते हैं। यहाँ पे नेम के बाद हमारा और कौन सा कॉलम था, कॉलम डेटा फ्रेम में क्या है, सैलरी है, एड्रेस है, ठीक है। तो हम यहाँ पे इसको कर देते हैं सैलरी, ठीक है, यहाँ पे हम कर देंगे सैलरी। और एक और मेथड है, ठीक है, आगे बताते हैं इसका क्यों ही यूज होगा। एम्प्लॉय डी एफ डॉट यहाँ पे हमको करना पड़ेगा एड्रेस, ठीक है, एक कॉलम ये है एंड यहाँ पे कर देते हैं डॉट सो। पहले देख लेते हैं ये सारे मेथड चल रहे हैं कि नहीं, ठीक है। ये देखो हमारे सारे मेथड सही से चल रहे हैं। ये हो गया स्ट्रिंग मेथड, ये हो गया कॉल मेथड, ये हो गया हम डी एफ डॉट सॉरी ये हो गया D F dot select, D F dot column वाला और D F square bracket column वाला। अब ये हम यूज इसलिए करते हैं, ये वाला, ये वाला बता रहा हूँ, ये वाला, कि जब आप अगर ज्वाइन लगा रहे होगे तो ज्वाइन में क्या होता है कि कभी-कभी हमारा कॉलम का नाम सेम नहीं होता है और उस समय हमको डी एफ को रिप्रेजेंट करना होता है कि ये डी एफ का ये कॉलम, ये डी एफ का ये कॉलम, तो उस समय या तो ये वाला या तो ये वाला ऑप्शन हैंडी आता है, जो कि ज्वाइन में ऑफ कोर्स हम सीख लेंगे, ठीक है। तो ये हो गए मल्टीपल कॉलम सेलेक्ट करने के मल्टीपल मेथड्स, ठीक है। अच्छा, इससे पहले ये देखो, ये वाला जो हमारा फटा था कोड, इसको हमने फिक्स नहीं किया अभी तक, राइट। ये वाला जो हमारा कोड फटा था इसको हमने फिक्स नहीं किया है, तो इसको भी फिक्स कर लेंगे। अब आएगा आपका इंटरेस्टिंग चीज़ जो कि है एक्सप्रेशन, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिख, सॉरी, एक्सप्रेशन, तो ये आपका बहुत काम आने वाला है। यही सेम कोड हम पेस्ट कर लेते हैं, ठीक है। ये क्या हुआ, अभी हमारा ये बन चुका है स्ट्रिंग, राइट, आईडी प्लस फाइव एक स्ट्रिंग मेथड था। तो हम क्या करेंगे, इसके आगे हम लगा देंगे ई एक्स पी आर फंक्शन, ठीक है। अब ये करेगा क्या वो बताते हैं, ठीक है। पहले इसको रन करके चला के देख लेते हैं कि चल भी रहा है कि नहीं। देखो आराम से चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। ये क्या कर रहा है कि ये जो ई एक्स पी आर फंक्शन है वो हमें सेलेक्ट क्या करता है, वो columns को सेलेक्ट करता है। अगर मैं यहाँ पे दिखाऊं एम्प्लॉय डी एफ डॉट सेलेक्ट, तो देखो यहाँ पे क्या है, स्टार कॉल्स लिखा हुआ है। इसका मतलब कि ये कॉलम multiple columns को एक्सेप्ट करता है, राइट। तो ये कॉलम मेथड होना चाहिए, मतलब वो जो कॉल वाला अपना मेथड है वो होना चाहिए इंटरनली। अब यहाँ पे इसको मिल नहीं रहा था, ये हटेगा कैसे, ठीक है, ये हट गया, ठीक है। यहाँ पे इसको मिला नहीं था, वो ये स्ट्रिंग था। सेलेक्ट में वो स्पेसिफिक चीज़ दी हुई है कि वो ऑप्शन है, लेकिन आपको सेलेक्ट के अंदर कॉलम ही पास करने होते हैं, तो ये इसको समझ नहीं पा रहा था। तो ये एक्सप्रेशन क्या कर रहा है, बोल रहा है ओके हम समझेंगे, हम आपको कॉलम में कन्वर्ट करके दे देंगे, वो कॉलम मेथड में कन्वर्ट करके दे देंगे। तो ई एक्स पी आर का काम यही है कि वो अंदर के कोड को आईडी को पकड़ेगा, आईडी पे प्लस फाइव करेगा और उसको बाद में कन्वर्ट कर देगा कॉलम मेथड में और फिर वो सेलेक्ट में पास कर देगा। तो इस तरह से सेलेक्ट को कोई इशू नहीं होगा। लेकिन ये ई एक्स पी आर का इतना छोटा काम नहीं है, ई एक्स पी आर बहुत बड़ा काम करता है हमारे लिए। वो कैसे करता है आप बताते हैं। देखो एक्सप्रेशन के अंदर आपको जो भी सीक्वल वाले स्टेटमेंट है वो आप लिख के दे सकते हो। जैसे कि अगर मान लो कि यहाँ पे अलियासिंग करना हुआ, ठीक है, ऐसा हो सकता है कि हमारा केस है कि हमें अलियासिंग करना है, तो जैसे हम आईडी को यहाँ पे कर सकते हैं आईडी एज एम्प्लॉय आईडी, ठीक है। इसी तरह से मान लो कोई और कॉलम हमको करना पड़ा, एक्सप्रेशन, राइट, हमें करना है नेम एज एम्प्लॉय नेम, ठीक है। उसके अलावा आपको और करना हुआ एक्सप्रेशन, ठीक है। अगर हमको करना हुआ क्या करना पड़ेगा, कॉन्कैट करना हुआ, मान लो कि दो कॉलम को कॉन्कैट करना हुआ तो कॉन्कैट, ठीक है, एक मिनट, एक्सप्रेशन के अंदर कॉन्कैट, ठीक है, दो कॉलम को कॉन्कैट करने हैं। तो अगर मान लो कि हम कर देते हैं दो कॉलम को कॉन्कैट नेम एंड एड्रेस, ठीक है, तो हम कर देंगे कॉन्कैट नेम कॉमा एड्रेस, ठीक है, इसको रन करते हैं।
देखो ये हमारा सही से काम कर रहा है, इतने आसानी से हमने ये कर लिया। तो डेटा फ्रेम में अगर आपको कुछ नहीं समझ में आ रहा तो आप एक्सप्रेशन के अंदर एसक्यूएल टाइप की स्टेटमेंट लिख सकते हो, जो कि मैंने आपको यहाँ पे करके दिखा दिया है, ठीक है। <clears throat> अब हमने बोला था कि हम सीखेंगे यही सेम कोड को spa-, spark सीक्वल के अंदर कैसे लिखते हैं। बेसिकली सीक्वल ही है वो, आ, तो जल्दी से हम सीख लेते हैं यहाँ पे spark सीक्वल, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा उसमें। spark एसक्यूएल में हमें अगर यही सेम चीज़ करना है तो spark सीक्वल में करने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, हमें पहले कन्वर्ट करना पड़ेगा अपना जो डेटा फ्रेम है एम्प्लॉय डीएफ जो है हमारा, उसको कन sorry E M P L employee D F जो है उसको कन्वर्ट करना पड़ेगा एक टेम्प्रोरी व्यू में। अब टेम्प्रोरी व्यू में कैसे कन्वर्ट करते हैं उसको अभी देख लेते हैं और इसके बारे में बाकी आगे बात करेंगे। तो अगर आपको इसको एक टेम्प्रोरी व्यू टेबल टाइप का कुछ बनाना है तो वो कैसे करते हैं, टेम्प्रोरी परमानेंट नहीं। तो यहाँ पे डॉट क्रिएट करके और आप सर्च मारोगे तो क्रिएट और रिप्लेस टेम्प व्यू, ये थर्ड नंबर पे जो आपको दिख रहा है इसको करना है, ठीक है। और यहाँ पे हमें नाम दे देना है कि हम किस नाम से बनाना चाहते हैं। तो मान लो कि हमारा जो डेटा फ्रेम है उसको हम अब टेबल में कन्वर्ट कर रहे हैं या व्यू में कन्वर्ट कर रहे हैं, तो या तो इसका नाम व्यू देंगे या टेबल देंगे, ठीक है। हम यहाँ पे टेबल दे देते हैं। जैसे ही ये रन हो जाएगा हमें एक वर्चुअल व्यू बोल सकते हो या टेबल बोल सकते हो, वो हमें मिल जाएगा। तो अब हम यहाँ पे लिखेंगे spark डॉट सीक्वल, ठीक है। और इसके अंदर हम जनरली थ्री, थ्री कोट वाले देते हैं ताकि हम मल्टी लाइन कम कोड लिख सकें, ठीक है। और हमारा कोई अगर सिंगल कोट डबल कोट का भी हो तो वहाँ पे वो कॉन्फ्लिक्ट ना आए। तो इन जनरल बेस्ट प्रैक्टिस होता है कि आप ट्रिपल कोट पहले से ही यूज कर लो, ठीक है। अब इसके अंदर हम लिख सकते हैं select star from employee table, देखना वो सेम टेबल हमें मिल जाएगा, ठीक है। अब जब आप एसक्यूएल जानते हो या नहीं जानते हो तो वहाँ पे देख लेंगे क्या बोल रहा है, employee table is not created, spelling गलत हो गया है, ऊपर से कॉपी कर लेते हैं, ठीक है। हाँ, डॉट शो करना पड़ेगा तो डॉट शो कर देते हैं, ठीक है। अब यही चीज़ आपके दिमाग में एक आना चाहिए कि ये सेलेक्ट स्टार यहाँ पे तो यूज कर लिया, अगर डेटा फ्रेम में स्टार यूज करना हुआ तो क्या हमें बार बार एक एक कॉलम सेलेक्ट करना पड़ेगा? तो ऐसा नहीं है। इसको करने के लिए हम यहाँ पे एक नया सेल बना लेते हैं और देखो यहाँ पे ही लिख देते हैं एम्प्लॉय डी एफ ठीक है, डॉट सेलेक्ट, ठीक है, एंड सेलेक्ट के अंदर आप स्ट्रिंग के अंदर स्टार दोगे तो आपको सारे कॉलम मिल जाएंगे, ठीक है। तो इस तरह से आप एक बार में ही सारे कॉलम को डेटा फ्रेम में भी सेलेक्ट कर सकते हो। ये हमें यहाँ पे मिल गया, यही सेम चीज़ हमें यहाँ पे मिल गया। अब आप अगर एसक्यूएल नहीं जानते हो तो हम ये भी सीख लेते हैं। Spark डॉट एसक्यूएल के अंदर हम फिर से ट्रिपल कोट डालेंगे और यहाँ पे लिखेंगे सेलेक्ट, और अगर आपको एक कॉलम सेलेक्ट करना है तो आईडी, मल्टीपल करना है तो कॉमा देके नेम, एज, और उसके बाद फ्रॉम एड्रेस, एड्रेस बोल रहा हूँ, फ्रॉम एम्प्लॉय टेबल था ना वो, स्पेलिंग गलत हो गया इसलिए बार बार इशू हो रहा है, ठीक है। और इसके बाद हम यहाँ पे लगा देंगे डॉट सो। तो आज हम spark सीख, यहाँ पे ये चल जाएगा। हमने आज spark सीक्वल सीख लिया सेम कोड को, और मल्टीपल तरीके से हम columns को सेलेक्ट करना सीख गए हैं। तो ऐसे ही धीरे धीरे हम प्रोग्रेस करेंगे और हम पहुँचेंगे इन क्वेश्चन करने जो कि इंटरव्यू में एक्चुअल में पूछे जाते हैं। तो थोड़ा अभी पाँच लेक्चर ऐसे थोड़ा कम ही लगेगा। अभी हमारा कैमरा भी गर्मी की वजह से हीट होके बंद हो गया है। तो चलिए आज के लेक्चर को यहीं पे स्टॉप कर देते हैं। अब मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।